अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है relative abundance of isotopes. तो स्टार्ट करते हैं। Relative abundance of isotopes. तो स्टूडेंट्स, जैसे कि वर्ड इंडिकेट कर रहा है abundance, abundance का मतलब होता है जो कि ज़्यादा अमाउंट में चीज़ पाई जाए, या abundant, अ, हम कहते हैं या abundance कहते हैं, जो कि ज़्यादा प्रोपोर्शन में या ज़्यादा परसेंटेज में जो भी, अ, चीज़ एग्जिस्ट करती है, पाई जाती है, उसको हम कहते हैं abundance या abundant. तो relative abundance of isotopes को डिफाइन, सबसे पहले हम डिफाइन कर लेते हैं। तो डिफाइन करते हैं relative abundance क्या है। The percentage of an isotope of an element, the percentage of an isotope of an element relative to other isotopes of the same element is called relative abundance of isotope.
Want. So what you will do?
तो स्टूडेंट्स, इसका क्या मतलब हुआ कि परसेंटेज आपको कोई भी एलिमेंट isotope है, ठीक है, एलिमेंट का कोई भी isotope हो, उसको आप relative to other isotopes of the same element. अब उसके जैसे, अ, हम सपोज करते हैं कि हमारे पास जो है hydrogen isotope है और उसके तीन isotopes जो, अ, hydrogen जो एलिमेंट है उसके तीन isotopes एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। तो अब उनमें से जो सबसे ज़्यादा जिसकी परसेंटेज एग्जिस्ट करेगी तो हम उसको कहते हैं कि वो relative abundance बाकी isotope से वो सबसे ज़्यादा abundant है, यानी कि वो सबसे ज़्यादा पाया जा रहा है। तो ऐसे, अ, अ, जो isotopes होते हैं हम उनको कहते हैं relative abundant isotopes. Isotopes को कहते हैं abundant है, यानी कि अमाउंट में ज़्यादा पाए जा रहे हैं, उनकी परसेंटेज ज़्यादा है। तो example अब ले लेते हैं। Example में लेते हैं हम, फॉर example इस तरफ हम ले लेते हैं Elements और यहाँ पर हम ले लेते हैं उनकी relative abundance.
जो कि क्या है, इन परसेंटेज, इन परसेंट में आप लेंगे इसको। तो एलिमेंट हमने ले लिया hydrogen. Hydrogen के isotopes जो हैं प्रोटियम और deuterium को हम डिस्कस करें अगर, तो प्रोटियम जो है उसकी अगर आप परसेंटेज देखें तो वो 99.985% जो है वो एग्जिस्ट कर रहा है, जबकि जो इसका सेकंड isotope है जिसको हम कहते हैं deuterium, तो उसकी जो परसेंटेज है दैट इज 0.015%। तो इससे आपको क्या पता चला कि जो hydrogen का ये जो isotope प्रोटियम है ये ज़्यादा एग्जिस्ट कर रहा है, इसकी abundance ज़्यादा है as compare to its relative isotope, यानी कि इससे ही अगर आप इसी का दूसरा isotope को इससे रिलेट करें तो ये ज़्यादा एग्जिस्ट कर रहा है, ज़्यादा पाया जा रहा है नेचर में, ज़्यादा abundant है, तो इसी वजह से हम कहते हैं कि ये abundant isotope है hydrogen का, प्रोटियम जिसको कहा जाता है। अब इसी तरह हम अनदर एग्जांपल ले लेते हैं, कार्बन। कार्बन जो है isotope, इसके भी तीन isotopes होते हैं। यहाँ पर हम जो abundant isotope है उसकी बात करते हैं सी ट्वेल्व। तो सी ट्वेल्व जो है इसकी परसेंटेज अगर हम देखें, relative abundance देखें तो बाकी isotope से इसके जो नेक्स्ट isotopes हैं तो ये जो है 98.893% एग्जिस्ट करता है, जबकि जो इसका सेकंड isotope है that is carbon 13, तो ये वन, इसकी जो परसेंटेज है वो 1.107 है। सो, इन दोनों में से अगर आप देखें तो अब कौन सा ज़्यादा पाया जा रहा है, इनको रिलेट करें, रिलेटिव अगर abundance देखें इनकी, तो कार्बन का जो 12 isotope है ये मोर abundant है, तो हम कहते हैं कि ये जो है abundant isotope है कार्बन का। इसी तरह अब हम मूव करते हैं, एक दो और एग्जाम्पल ले लेते हैं ऑक्सीजन की। नेक्स्ट हम एग्जाम्पल लेते हैं ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन जो है उसका isotope 16 वाला, 16 वाले isotope की अगर हम देखें abundance परसेंटेज देखें तो 98.99.759% जो है ऑक्सीजन का 16 वाला isotope एग्जिस्ट करता है नेचर में, और जबकि इसका जो 17 वाला isotope है वो 0.037% है। तो इससे आपको क्या पता चला कि कौन सा abundant होगा, जो ज़्यादा परसेंटेज जिसकी होगी। तो इससे रिलेट करें और इससे रिलेट करें तो हमारे पास जो है abundant कौन सा वाला है, ये वाला isotope जो है नेचर में ज़्यादा पाया जाएगा। तो इसी वजह से हम कहते हैं कि ये एग्जांपल्स हमने ली हैं, तीनों एग्जांपल्स। तो relative abundance अगर हम चेक करें तो hydrogen की, कार्बन की और ऑक्सीजन, ऑक्सीजन की जैसे हमने चेक की तो इनमें से relative abundance, अ, isotope की किन की किन, अ, ज़्यादा है, तो hydrogen के इनमें से, अ, hydrogen, अ, के फर्स्ट वाले इस वाले isotope की ज़्यादा है, कार्बन में कार्बन 12 की ज़्यादा है, ऑक्सीजन में ऑक्सीजन 16 की ज़्यादा है। तो इस तरह से आपने फाइंड आउट कर लिया relative abundance of isotope. अब हम, अ, नेक्स्ट मूव करते हैं कि how to determine the relative abundance of isotope. आप कैसे जो है इसको डिटरमिन करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन आपसे कि how to determine relative abundance of isotopes, ये क्वेश्चन है आपसे अगर पूछा जाए तो हम कहते हैं कि relative abundance of isotopes जो है हम डिटरमिन करते हैं, it is determined by, it is determined with the help of mass spectrometer. Mass spectrometer के थ्रू जो है हम इसको डिटरमिन करते हैं। अब मास स्पेक्ट्रोमीटर क्या है? इंस्ट्रूमेंट है जिसके थ्रू जो है हम, अ, relative abundance, अ, डिफरेंट isotopes की चेक करेंगे और जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा वो उसके अंदर, अ, मास स्पेक्ट्रोमेट्री के थ्रू जो है हम देखेंगे कि किस तरह से हम relative abundance जो है वो फाइंड आउट करते हैं। यहाँ पर तो सिर्फ मैंने आपको ये बताया कि relative abundance जो है वो आप, अ, मास स्पेक्ट्रोमीटर इंस्ट्रूमेंट के थ्रू जो है फाइंड आउट कर सकते हैं, डिटरमिन कर सकते हैं। तो अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट isotopes, अ, जो हैं उनकी, अ, abundance को देख लेते हैं कि कुछ isotopes जो हैं वो, अ, नेचर में, अ, नेचुरली और आर्टिफिशियली जो है वो किस तरह से एग्जिस्ट कर रहे हैं और कितनी अमाउंट में एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो स्टूडेंट्स अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि नेचुरली अगर हम देखें यानी कि नेचर में तो isotopes जो हैं टोटल अभी तक जो 280 isotopes जो हैं नेचुरली एग्जिस्ट कर रहे हैं। 280 डिफरेंट isotopes जो हैं वो एग्जिस्ट कर रहे हैं नेचर के अंदर, जिनमें से आप कहते हैं कि 40 isotopes जो हैं वो radioactive हैं। radioactive मतलब जिनमें से रेडिएशंस एमिट होंगी। 40 isotopes, 280 isotopes जो हैं नेचुरली एग्जिस्ट कर रहे हैं, जिनमें से 40, अ, 280 isotopes में से 40 isotopes जो हैं वो radioactive isotopes हैं, यानी कि जिनमें से रेडिएशंस एमिट होती हैं, radioactive, इन ऐसे isotopes को radioactive कहते हैं। तो नेक्स्ट, अ, इन 280 isotopes में से, ये जो 280 isotopes हैं इनमें से जो है, इन 280 isotopes में से 154 isotopes जो हैं ऐसे हैं जो जिनका इवन एटॉमिक नंबर और इवन मास नंबर है। इवन एटॉमिक नंबर आप इसको लिख लें ऐसे, एटॉमिक नंबर और इवन मास नंबर है, जबकि बाकी 126 isotopes जो होंगे वो डिफरेंट नेचर के होंगे, यानी कि उनका ऑड एटॉमिक नंबर और ऑड मास नंबर होगा। अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट वाले, अ, isotopes की नेचर को हम देख लेते हैं। जो नेचुरली थे वो उनकी ये मैंने आपको, अ, बता दिया उनके बारे में। अब हम डिस्कस करते हैं आर्टिफिशियली जो हैं isotopes वो कितने हैं और उनकी क्या परसेंटेज है या कितनी अमाउंट है। आर्टिफिशियली देखा जाए तो 300 जो हैं isotopes जो हैं वो एग्जिस्ट कर रहे हैं नेचर में, नेचर में नहीं आर्टिफिशियली, यानी कि उनको प्रोड्यूस किया गया है, अ, बाय आर्टिफिशियल मेथड। 300 isotopes जो कि क्या है, radioactive हैं। 300 isotopes radioactive, these are produced, 300 isotopes are produced by artificial method, या आपसे कहते हैं आर्टिफिशियली आपने देखा होगा प्रोड्यूस, आर्टिफिशियली उनको प्रोड्यूस करवाया गया है। तो नेचुरली 280 isotopes हैं जो कि एग्जिस्ट कर रहे हैं नेचर में, वो फोर-, उनमें से 40 isotopes जो हैं वो radioactive हैं और 280 isotopes जो हैं, अ, 280 isotopes में से 154 isotopes जो हैं इनका इवन एटॉमिक नंबर है और इवन मास नंबर है, और जो इनमें से 280 में से 154 तो इवन वाले हैं और रिमेनिंग जो है 126 हैं वो सारे, अ, odd atomic number and odd mass number, अ, जो है इस टाइप की नेचर के होंगे। नेक्स्ट हम देख लेते हैं Elements कुछ ऐसे हैं जिनके अंदर ऑड एटॉमिक नंबर होता है, ऑड एटॉमिक नंबर, और कुछ ऐसे हैं जिनका इवन एटॉमिक नंबर होता है। तो वो वाले एलिमेंट्स जिनका ऑड एटॉमिक नंबर होगा उनके अंदर जो है दो से ज़्यादा isotopes, stable isotopes एग्जिस्ट नहीं करेंगे। यहाँ पर मैं वर्ड यूज़ कर रही हूँ स्टेबल, और यहाँ पर एक वर्ड मैंने ऑलरेडी यूज़ किया है radioactive. radioactive चीज़ होती है जो कि अनस्टेबल होती है, यानी कि, अ, उसके अंदर स्टेबिलिटी नहीं होती। तो ऑड एटॉमिक नंबर जो कि नेचुरली, अ, हम देखें तो ऑड एटॉमिक नंबर वाले एलिमेंट्स, अ, जिनका, अ, जिनका ऑड एटॉमिक नंबर होगा उनके अंदर more than two isotopes exist नहीं करते। They never possesses more than two isotopes. अब आपके माइंड में क्वेश्चन होगा कि कौन से ऑड एटॉमिक नंबर वाले isotopes एलिमेंट्स हैं। तो अब एग्जांपल मैं आपको दे देती हूँ यहाँ पर, जैसे कि हमारे पास एग्जांपल है क्लोरीन की। क्लोरीन जो है अगर हम देखें तो क्लोरीन का एटॉमिक नंबर जो है वो 17 है, जो कि ऑड एटॉमिक नंबर है। ये ऑड होने की वजह से इसके पास जो है दो, अ, इसके stable isotopes एग्जिस्ट करते हैं और दो से ज़्यादा ये एग्जिस्ट नहीं करते। जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो वाले एलिमेंट्स जिनका ऑड एटॉमिक नंबर होगा उनके अंदर दो से ज़्यादा stable isotopes एग्जिस्ट नहीं करेंगे। तो इसके जो दो stable isotopes जो एग्जिस्ट कर रहे हैं क्लोरीन के, वो होते हैं chlorine 35 and another one is chlorine 37। इसी तरह एक और एग्जांपल ले लेते हैं ऑड एटॉमिक नंबर वाले isotope की, वो है आपके पास ब्रोमीन। एटॉमिक नंबर इसका 35 है जो कि ऑड है। तो इसके जो दो isotopes हैं वो कौन से हैं, एक है 79 वाला और दूसरा जो है वो 81 वाला। एटॉमिक नंबर भी लिख लेती हूँ मैं साथ में, 35 एंड 35। तो ये isotopes हैं जो कि ऑड एटॉमिक नंबर वाले हैं और इनके पास सिर्फ दो isotopes होते हैं। अब नेक्स्ट हम डिस्कस कर लेते हैं इवन एटॉमिक नंबर वाले isotopes को। तो जो ऐसे एलिमेंट्स जिनका इवन एटॉमिक नंबर होगा उनके अंदर लार्ज नंबर ऑफ isotopes होते हैं। सो हम लिखते हैं इसको, दे हैव ग्रेटर और लार्ज नंबर ऑफ isotopes. उसमें आपके पास आ जाती है एग्जांपल्स कार्बन की। कार्बन के अब जैसे इवन है एटॉमिक नंबर, तो उसके तीन isotopes हैं। इसी तरह ऑक्सीजन हो गया, hydrogen हो गया, इनके इवन एटॉमिक जो है ऑक्सीजन का भी इसी तरह इवन एटॉमिक नंबर है, तो इनके जो हैं दो से ज़्यादा isotopes एग्जिस्ट कर सकते हैं। So this is all about relative abundance of isotopes. Hope so कि आपको समझ आ गया है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो आप जो है uh, मेरे चैनल में uh, जो है कमेंट्स कर सकते हैं uh, और कमेंट्स के थ्रू जो है मैं आपको रिस्पॉन्ड भी ज़रूर करूँगी इंशाल्लाह। स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक और बात जो कि डिस्कस करने वाली है वो ये कि एक टर्म है, एक डेफिनेशन है, जैसे कि अक्सर पूछा जाता है कि मोनो isotopic Elements क्या होते हैं। तो मोनो isotopic Elements को मैं जो है वो डिफाइन कर देती हूँ। मोनो isotopic Elements, तो mono isotopic Elements, mono word use किया जाता है वन के लिए। किसके लिए? वन के लिए या सिंगल के लिए, वन और सिंगल। तो ऐसे एलिमेंट्स जिनके अंदर सिंगल isotope एग्जिस्ट करेगा या उनके अंदर वन isotope, उसका वन isotope ही एग्जिस्ट करेगा, तो ऐसे एलिमेंट्स को हम कहते हैं मोनो isotopic Elements. तो इसको हम डिफाइन भी कर लेते हैं। डेफिनेशन क्या हुई? Those elements which have only one isotope, they are called monoisotopic elements. अब यहाँ पर हम एग्जाम्पल ले लेते हैं मोनो isotopic Elements की। एग्जाम्पल आपके पास आ जाती है फ्लोरीन एंड गोल्ड। इसके अलावा जो है फ्लोरीन गोल्ड के अलावा जो मोनो isotopic एलिमेंट है उसमें आयोडीन भी आ जाता है और जो है आपके पास आ जाती है आर्सेनिक। ये चारों एग्जाम्पल्स जो हैं वो आप कोट कर सकते हैं मोनो isotopic Elements के एग्जाम्पल के अंदर।